फाइनेंस कंपनी के करमचारी से लाखों रूपे की लूट करने के आरोपी को पुलिस ने किया गिरफतार जैनाराइन व्यास कॉलोनी पुलिस ने फाइनेंस करमचारी से लाखों रूपे की लूट के मामले में पुलिस ने तीन आरोपी को गिरफतार किया है पुलिस ने 5 मई को जना स्मॉल फाइनेंस के कलेक्शन एजेंट आमीर खान के साथ हुई करीब 3,80,000 रुपे की लूट के मामले में कारवाही की है नमश्कार मेरा नाम है करन पारिक और आप देख रहे हैं राजस्तान की अवाज सबसे हट कर सबसे अलग सकते के साथ राजस्तान की अवाज तो चलिए शुरुआत से जानते हैं कि क्या था पूरा प्रकरण पांच मई को परिवादी आमीर खान ने मुकतमा दर्ज कराते हुए बताया था और पांच मई को करीब एक लाख रुपए का कलेक्शन किया था कुल मिलाकर तीन लाख अजसी हजार रुपए किये थे उक्ते रुपए लेकर प्रार्थी बाइक से नापासर से बिकानेर आ रहा था उसी दर्मियान बिकानेर रोड पर हनमान मंदिर से थोड़ा आगे पहुंचा तो पीछे से बिना नम्मर की एक बोलेरो केमपर गाड़ी आई और बाइक के आगे लगा दी गाड़ी में तीन सी चार नगापोष यूवक उत्रे और प्रार्थी से मारपीट करने लगे दंड सहिता में मुकदमा दर्जकर अनुसंदान थाना अधिकारी महवीर प्रशाद विष्णोई पुलिस निरक्षक जैनाराइन व्यास कोलनी बिकानेर द्वारा शुरू किया गया प्रक्रण की गंबिर्ता को देखते वे श्री योगेश यादोव आईपेस जिला पुलिस अधिक्षक बिकानेर के द्वारा वे श्री अमित कुमार आईपेस अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक शहर बिकानेर के निर्देशन में तथा श्री पवन कुमार भादोरिया वरता अ पुलिस निरक्षक थाना अधिकारी पुलिस थाना भीचवाल श्री नवतनीत उप निरक्षक थाना अधिकारी कोतवाली विकनेर के नेतरतों में अलग-अलग टीमों का गठन किया गया। पुलिस टीम ने डूडी सिपाईयों का महला निवासी मोहिन खान, धोबितलाई निवासी अलताफ खान, वैसादुल गंज निवासी गजिंदर सिहं को गिरफतार किया है, जिनसे अभी गहनता से पूश्ताच की जा रही है, इस बारे में जानकारी मिली की आरोपियों ने पहले प्रार्थी की रेकी की और बाद में लूट की वारदात को अंजाम दिया। कारवाही करने वाली टीम में जैनारेण व्यास कॉलोनी थाना अधिकारी मावीर प्रशाद बिश्णोई, बीचवाल थाना अधिकारी मनोज शर्मा, कोतवाली थाना अधिकारी नवनीत कुमार, डीच्टी सेल के रामकरण साइबर सेल के दीपक यादो, जैनारेण व्यास कॉलोनी पुलिस थाने के रोहिताश भारी, रगुवीर दान, सूर्य प्रकाश, राकेश, डीच्टी सेल, बिकनेर के सतार, वासुदेव लकविंदर सी, योगिंद्रे सवाई सी हैं, वह पुलिस अबस्तान के वाज के साथ, ये हिंद, ये भारत